डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे चैनल Study Express में, जिसमें आज हम 11th standard Maharashtra board Hindi yuvakbharati का रसास्वाद देखने जा रहे हैं। इसके पहले मैंने आपको, आपके लिए मॉडल क्वेश्चन पेपर का video अपलोड कर दिया है। मॉडल क्वेश्चन पेपर का video ज़रूर देखें, इससे आपको किस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं इसका एक नमूना मिल जाएगा। video को पूरा देखें, video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलो चलिए शुरू करते हैं हम आज का रसास्वाद का video. सबसे पहले देखेंगे रसास्वाद के मुद्दे। रसास्वाद में पहले क्या करना है, सबसे पहले तो आपको लिखना होता है शीर्षक, जो टाइटल है आपका, कौन सी पोएम है, पोएम का टाइटल आपको लिखना है, पोएम का नाम लिखना है। उसके बाद आपको रचनाकार का नाम लिखना है, उसके कवि कौन है, और थर्ड नंबर पे आप केंद्रीय कल्पना लिखेंगे कि मेन मोटिव, मेन जो बात, मेन कल्पना उस कविता में क्या दी गई है, क्या है। इसके आगे आता है रस या अलंकार, अगर उसमें कोई रस है, अलंकार है तो आपको उधर उ-, उसे भी मेंशन करना होगा। आगे आएगा आपका प्रतीक विधान, अगर वहाँ पर बहुत सारे प्रतीक दिए होते हैं, प्रतीकात्मक जो जो बातें लिखी होती हैं उनको आपको रस में ज़रूर मेंशन करना है। आगे आएगा आपका कल्पना कि कल्पना क्या है। आगे आपको पसंदीदा पंक्तियों का बारे में लिखना है, पसंदीदा पंक्ति के नाम लिखना है, उसका, आ, प्रभाव लिखना है कि वो आप पर क्या प्रभाव डालती है। आगे लिखना है पसंदीदा, आ, पंक्ति के आगे लिखेंगे आप कविता पसंद आने के कारण क्या है, आपको ये कविता क्यों पसंद है, आप इसे क्यों पसंद करते हैं। और इसके बाद आपको लिखना है कि अगर आपके पास कोई अपना अतिरिक्त मुद्दा है तो वो भी आप लिख सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं रसास्वाद की तरफ। ये हमारे 11th standard की पोयम पहली है। पोयम का नाम है प्रेरणा, जिसे लिखा है त्रिपुरारी जी ने। इसका रसास्वाद हम देखते हैं। आधुनिक जीवन शैली में, आधुनिक जीवन शैली के कारण जो समस्याएं निर्मित हुई हैं उन समस्याओं से जूझने की प्रेरणा मिलती है। ये हमें स्पष्ट करना है कि आधुनिक जीवन शैली के कारण निर्मित समस्याओं से जूझने की प्रेरणा इन त्रिवेणियों से मिलती है, ये आपको स्पष्ट करना है। तो ठीक है, त्रिवेणी का अर्थ मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि त्रिवेणी क्या है, त्रिवेणी किसे कहते हैं। तो त्रिवेणी जो है, त्रिवेणी एक नई प्रकार की विधा है जिसमें तीन पंक्तियों का मुक्त छंद होता है। पहली और दूसरी पंक्ति में भाव, इमोशन और विचार, आइडिया स्पष्ट रूप से झलकते हैं। और तीसरी पंक्ति जो पहली दो पंक्तियों में छिपे भाव होती है, भाव होते हैं, उसको नए आयाम के साथ अभिव्यक्त कर, अभिव्यक्त करती है, यानी उसको नया एक्सपेंशन या डायमेंशन देने की कोशिश करती है।
तो ये जो प्रस्तुत त्रिवेणियाँ हैं, इसमें कवि ने अपने जीवन निर्वाह के लिए जो लोग घर से दूर हो जाते हैं उनके बारे में स्पष्ट किया है। आधुनिक जीवन शैली के कारण जो निर्मित समस्याएं हैं उसे जूझने के लिए प्रेरणा, देखिए कविता का शीर्षक ही है प्रेरणा, तो वो हमें प्रेरणा देती है। आधुनिक जीवन शैली के कारण निर्मित समस्याओं से दृढ़तापूर्वक लड़ने की प्रेरणा यह कविता दे रही है। कविता के शीर्षक से ही आपको ये स्पष्ट हो जाना चाहिए। तो जो लोग अपने जीवन निर्वाह के लिए घर से, अपने माँ-बाप से दूर चले जाते हैं, चाहे वो बेटा हो या बेटी, और आर्थिक परिस्थिति जो अपनी इकोनॉमिक कंडीशन है उसको सुधारने के लिए बहुत से माता-पिता दोनों को नौकरी करना पड़ता है। इन लोगों की परेशानियाँ, इन लोगों की प्रॉब्लम्स का बहुत ही मार्मिक है कि बिल्कुल टचिंग ढंग से यहाँ पर चित्रण किया गया है, डिपिक्ट किया गया है। कवि ये स्पष्ट करता है कि हमें अपने जीवन में कई कठिनाइयों का सामना देखिए करना पड़ता है। जीवन है तो कठिनाइयाँ आना स्वाभाविक है, जीवन में कठिनाई तो आएगी ही, तो कठिनाइयों का हमें दृढ़तापूर्वक सामना करना चाहिए। स्ट्रगल करने पड़ते हैं हमें कठिनाइयों को दूर करने के लिए, बहुत सारे स्ट्रगल करने पड़ते हैं इन कठिनाइयों को, अपनी प्रॉब्लम्स को, अपने डिफ़िकल्टीज़ को दूर करने के लिए। तो जीवन में कठिनाइयाँ आएंगी, जीवन में सुख दुख ये लगा रहता है। हम अपनी ज़िंदगी किस तरह जिएंगे ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। कवि अपनी त्रिवेणी के माध्यम से बताना चाहते हैं, वो हमें बताना चाहते हैं कि जिस तरह काले अंधकार के बाद सुबह की उजली किरण दिखाई देती है, ठीक उसी तरह जीवन में भी दुख के बाद सुख की प्राप्ति ज़रूर होती है। अगर आपने अपने जीवन में कुछ खोया है, कुछ दुख है आपको, कुछ प्रॉब्लम है, तो वो प्रॉब्लम्स एक ना एक दिन ज़रूर दूर होगा। आपको इस आशावाद के साथ रहना है, आपको होपफुल रहना है कि जो दुख है ना, वो दुख की काली छाया, वो दुख ज़रूर दूर होगा और एक ना एक दिन आपको सुख की अनुभूति ज़रूर प्राप्त होगी। जो भी आपके सामने डिफ़िकल्टीज़ है, अगर आप हार्ड वर्क करेंगे तो वो डिफ़िकल्टीज़ ज़रूर दूर होगी, आपके प्रॉब्लम्स ज़रूर सॉल्व होंगे। इसका जो है आपको ना भरोसा रखना पड़ेगा, आपको होपफुल रहना पड़ेगा, आपको आशावादी बनकर जीना पड़ेगा। जीवन में अगर हमें सफलता और ठोकरों का सामना करना भी पड़ता है, कितनी भी ऑब्स्टिकल्स हमारे सामने आए, हम असफल हो जाएं, लेकिन हमें क्या करना है, हमें घबराना नहीं है, हमें उन ठोकरों से, उन असफलताओं से सीख लेनी है। क्योंकि जब तक हम ठोकर नहीं खाएंगे, जब तक हम किसी भी असफलता का सामना नहीं करेंगे, तब तक हम सफलता के शिखर पर नहीं पहुंच पाएंगे। वो सीख, वो गलतियां ही हमें सफलता के शिखर पर पहुंचाने का सबसे बड़ा कार्य करती हैं। अपने प्रयत्नों से असफलता को सफलता के में बदलने का प्रयास हमें हमेशा करते रहना चाहिए, ताकि हम जो भी हमारे सामने ऑब्स्टिकल्स आए, उन बाधाओं को, उन ऑब्स्टिकल्स को, उन ठोकरों, उनको दूर करें, उन ऑब्स्टिकल्स को दूर करें, उन बाधाओं को दूर करें और क्या करें, और हम सफलता के शिखर पर चढ़ें और हम सफल हो सकें। हमें सुख हो या दुख हो, दोनों परिस्थिति में स्थिर रहना चाहिए। अगर हमें थोड़ा बहुत सुख मिलता है तो हमें अपने पर घमंड नहीं करना चाहिए, बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं करनी चाहिए। वहाँ पर भी हमें कैसे रहना चाहिए, हमें स्थिर रहना चाहिए। दुख अगर आता है तो भी उसे घबराना नहीं चाहिए, उससे हताश नहीं होना चाहिए और उस समय भी हमें अपनी स्थिति स्टेबल रखनी चाहिए। इस तरह कभी हमें अपनी समस्याओं का सामना हिम्मत और प्रयत्न से करने की प्रेरणा देता है। स्वतंत्रता की वास्तविक अर्थ समझाते हुए प्रस्तुत गीत का RasaswadanRasaswadan कीजिए। तो ये सेकंड जो है ये हमारा है पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त कविता से लिया गया है और इसके जो कवि हैं वो गिरिजा कुमार माथुर हैं। तो इस कविता का RasaswadanRasaswadan हम शुरू करते हैं। गिरिजा कुमार माथुर द्वारा रचित पंद्रह अगस्त कविता धूप के दहन काव्य संग्रह से ली गई है। अब इसमें पहले बताया ना मैंने कि टाइटल होना चाहिए, तो टाइटल आ गया पोएम का, उसके राइटर का भी नाम आपने लिख दिया। इस तरह से आपको RasaswadanRasaswadan करना पड़ता है। तो गिरिजा कुमार माथुर द्वारा रचित पंद्रह अगस्त कविता धूप के दहन काव्य संग्रह से ली गई है। कवि सीमा पर तैनात जवानों से, जो जवान सीमा पर तैनात हैं यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो हमारी है, जो बॉर्डर पर हमारी फोर्स है, उनके माध्यम से हम देशवासियों से, हम कंट्रीमैन को देश की रक्षा करने के लिए और हर पल तैयार रहने के लिए मोटिवेट कर रहा है, प्रेरित कर रहा है। कवि कहता है कि हम स्वतंत्र तो हो गए हैं, लेकिन आज भी हमारा देश कई समस्याओं से जूझ रहा है। आज भी हमें शोषित, पीड़ित और मृत समाज, जो हमारा समाज जो है मृत प्राय हो गया है, उसका उत्थान करना है, पुनरुत्थान करना है, तभी जाके हम सही मायने में आज़ादी, आज़ाद भारत के नागरिक कहलाएँगे। भारत सही मायने में तब आज़ाद कहलाएगा। प्रस्तुत गीत में कवि ने स्वतंत्रता के उत्साह को अभिव्यक्त किया है। हम इंडिपेंडेंट हो गए हैं, हम स्वतंत्र हो गए हैं, उसकी खुशी को एक्सप्रेस किया है। स्वतंत्रता के पश्चात विदेशी शासकों से जो हमें मुक्ति का उल्लास है वो जो है चारों तरफ झलक रहा है। हमारी खुशी जो है चारों तरफ देखी जा रही है। इस नए खुशी के साथ हमें क्या करना है, हम देशवासियों तथा सैनिकों को सजग रहना है, अलर्ट रहना है। इसका आह्वान हमें कवि कह रहे हैं, कवि हमें सजग रहने के लिए कह रहे हैं। कवि कहता है कि स्वतंत्र तो हम हो गए हैं, लेकिन आज भी हमारा देश कई समस्याओं से जूझ रहा है।
हमें अपने समाज की समस्याओं को दूर करना पड़ेगा, क्योंकि जो कई वर्षों तक अंग्रेज़ों ने हमारे समाज का एक्सप्लॉयटेशन किया है, जो हमारा समाज का शोषण किया गया है, उससे हमारा समाज जो है मृत प्राय हो गया है, मर सा गया है, उसमें कोई उमंग नहीं है, उसमें कोई उत्साह नहीं है, उसमें कोई प्राण नहीं है। तो इस तरह से हमें क्या करना है, उसमें नई उमंग, नए प्राण को भरना है। इस तरह से हम अपने समाज को रीबिल्ड करना चाहिए। कविता में कहीं पर वीर रस है तो कहीं करुण रस झलक रहा है, कहीं पर वीर रस और कहीं पर करुण रस चल रहा है। कविता में प्रतीकों का भी उपयोग किया गया है, जैसे स्वतंत्रता के रूप में स्वर्ग। स्वतंत्रता को कैसा बताया है? स्वतंत्रता की खुशी ऐसी खुशी है जैसे कोई व्यक्ति स्वर्ग में खुशी प्राप्त करता है। अगर कोई व्यक्ति स्वर्ग में जाता है, जितनी खुशी उसे स्वर्ग में जाने से होती है, उसी तरह की खुशी स्वतंत्रता प्राप्ति से हो रही है। तो ये जो है स्वतंत्रता के रूप में स्वर्गीय प्रतीक का उपयोग किया गया है। भारतवासियों की प्रबल इच्छाएँ के रूप में जनगंगा में ज्वार, जनगंगा, गंगा में जैसे ज्वार आती है, उसी तरह की ज्वार जो है भारतवासियों के मन में प्रबल इच्छाओं की आई हुई है। कविता में प्रयुक्त पहली रतन हिलोर, युगबंदिनी हवाएँ, ऊँची मशाल जैसे शब्द समूह जैसे शब्द समूह को भी अभिव्यक्त किया गया है। इससे कविता को और भी सुंदर बना दिया जाता है। आज जीत की रात पहरुए सावधान रहना, खुले देश के द्वार अचल दीपक समान रहना। कविता की ये पंक्तियाँ मुझे बेहद ही पसंद है। इनसे हमेशा सावधान रहने की प्रेरणा मुझे मिलती है, हमें मिलती है। स्वतंत्रता को हमने प्राप्त तो कर लिया है, स्वतंत्र हम हो गए हैं, हम इंडिपेंडेंट हो गए हैं, लेकिन आज भी हमारे सामने जो है शत्रुओं का काला साया मंडरा रहा है। शत्रु कभी भी हमला कर सकता है, कभी भी धोखा दे सकता है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, हमें सजग रहना है, हमें अलर्ट रहना है। स्वतंत्रता को हमने प्राप्त कर ली, लेकिन हाँ, इस स्वतंत्रता को कायम रखना हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती है। कविता में स्वतंत्रता प्राप्ति से मिलने वाली खुशी का वर्णन किया गया है, उसका डिस्क्रिप्शन मिलता है। कवि कहता है कि भारत से दुख की काली छाया पूरी तरह से हटी नहीं है। हमने मृत समाज को जीवित करने के लिए हमने बड़ा संघर्ष करना पड़ेगा, क्योंकि ये समाज जो है मृत हो गया है, उसमें कोई उमंग नहीं है, वो बेजान है। तो हमें उसमें नई आशा की किरण डालनी है, उसमें नई उमंग डालनी है, उसमें नई तरंग भरनी है, जीवन जीने का नया उत्साह हमारे समाज को देना है और समाज को रीबिल्ड करना है। समाज का उत्थान जो है, समाज का उत्थान और विकास करने के बाद ही हम पूर्ण रूप से स्वतंत्र हो पाएँगे। इस संभव, इस, इसे संभव बनाने के लिए हम सभी कंट्रीमैन को क्या करना है, हम सभी कंट्रीमैन को मिलकर प्रयास करना है। जब तक हम मिलकर प्रयास नहीं करेंगे तब तक हम इस दिशा में सफलता नहीं प्राप्त कर सकते हैं।
ईश्वर भक्ति तथा प्रेम के आधार पर साखी के प्रथम छह पदों का RasaswadanRasaswadan करना है। साखी के प्रथम छह पदों का RasaswadanRasaswadan करना है ईश्वर भक्ति और प्रेम के आधार पर। तो प्रस्तुत पंक्ति संत दादू दयाल द्वारा रचित संत दादू दयाल ग्रंथावली के मध्ययुगीन काव्य भक्ति महिमा से ली गई है। यह कविता दोहा छंद में लिखा गया है और संत जी इन साखियों के माध्यम से लोभ, मोह, माया व अहंकार को त्याग कर ईश्वर की शरण में जाने के लिए हमें मोटिवेट कर रहे हैं। कवि कह रहे हैं कि ये सभी मोह माया की चीज़ों को त्याग कर हम सबको ईश्वर की शरण में जाना चाहिए, ईश्वर की भक्ति में लीन होना चाहिए। इस संसार में भक्ति और प्रेम से बड़ा कोई भी पाठ नहीं है। प्रेम का पाठ जिसने पढ़ लिया, प्रेम के ढाई अक्षर जिसने पढ़ लिए, जिसने भी प्रेम का पाठ पढ़ लिया, जिसने भी प्रेम के ढाई अक्षर पढ़ लिए, वह व्यक्ति ज्ञानी बन जाता है, वह व्यक्ति वाइस मैन बन जाता है, बहुत बड़ा ज्ञानी कहलाता। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बड़े-बड़े वेद पुराणों का गहन अध्ययन करते हैं, उसकी व्याख्या करते हैं, लेकिन फिर भी उनको जीवन का सच्चा मार्ग नहीं मिल पाता। लेकिन जिन जो व्यक्ति प्रभु का एक अक्षर भी पढ़ लेता है वह सुजान पंडित हो जाता है, पंडित बन जाता है। और प्रेम का पाठ पढ़, हाँ, जिसने पढ़ लिया वह व्यक्ति ज्ञानी बन गया, पंडित बन गया। और जिसने स्वयं सुखी रहता है वह और तथा दूसरों को भी सुखी रहने देता है, अर्थात किसी को भी कष्ट नहीं पहुंचाता है। जहाँ माखन मन पावन भया माया रस पिया में अनुप्रास अलंकार झलकता है, वहीं दूसरी तरफ दादू गावे सुरती सो बाणी बाजे ताल, यहू मन नाचे प्रेम सो आगे दीन दयाल। इस इन पंक्तियों में भक्ति रस मिलता है। साखियों में हमें प्रतीकों का भी बहुत ही सुंदर ढंग से प्रयोग देखने को मिलता है, जैसे भक्ति के रूप में राम रस, आत्मा के रूप में महल आदि प्रतीक हैं। क्षेत्रीय बोली में पाहन, माखन, कू का प्रयोग सुंदर ढंग से किया गया है। इनमें आई जिनकी राख्या तू करे, जिनकी राख्या तू करे ते उभरे करतार, जे ते छोड़ हाथ ते ते डूबे संसार। इस इन पंक्तियों में जिनकी राख्या तू करे ते उभरे करतारा, जे ते छोड़े हाथ ते ते डूबे संसार। ये पंक्तियाँ मुझे बहुत ही पसंद है। ये पंक्तियाँ दर्शाती हैं सृष्टि सृष्टिकर्ता के महत्वपूर्णता को, कि सृष्टिकर्ता बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिनके सर पर ईश्वर का हाथ होता है, उनका कोई भी बाल बाका नहीं कर सकता, अर्थात उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसके विपरीत जिनका हाथ ईश्वर छोड़ देते हैं, उनको इस भाव सागर से कोई पार नहीं लगा सकता। अतः हम सबको ईश्वर की शरण में जाना चाहिए। हे सृष्टिकर्ता, कहना चाह रहा है कि कवि जिसकी रक्षा तू करता है वे संसार सागर से पार हो जाते हैं, और जिनका तू हाथ छोड़ देता है वे सब वे भवसागर में डूब जाते हैं। तेरी कृपा जो है अच्छे लोगों पर ही होती है, इसीलिए हमें अच्छा बनना है, हमें ईश्वर की शरण में जाना है। साखियों के माध्यम से ईश्वर की भक्ति करने, अहंकार को त्यागने, प्रेम की राह पर चलने की मोटिवेशन हमें बहुत ही सरल ढंग से कवि दे रहा है। ईश्वर को सर्वशक्तिमान मानना चाहिए, उसकी परम भक्ति व आपसी प्रेम से बड़ा कोई दूसरा मार्ग नहीं है। अंत में सभी को ये सच स्वीकार करना पड़ता है कि ईश्वर ही सर्वशक्तिमान है। बालहट और वात्सल्य के आधार पर सूर के पदों का RasaswadanRasaswadan कीजिए। तो मध्ययुगीन काव्य आ बाल लीला यह सूरदास जी द्वारा रचित काव्य है, जिसे सूरसागर रचना से लिया गया है। इस इसे जो है पद शैली में लिखा गया है। इसके दो पद हैं। पहले पद में बालक कृष्ण चंदा से खेलने का हट कर बैठे हैं। वह चंदा को खिलौने के रूप में पाना चाहते हैं। माता यशोदा बड़ी ही चतुराई से पानी के पात्र में चंद्रमा का प्रतिबिंब दिखाकर उन्हें बहला देती हैं, जबकि जबकि दूसरी तरफ माता यशोदा अपने लाल को कलेवा करने के लिए कलेवा करने के लिए तरह तरह के प्रलोभन देकर उन्हें मना रही हैं, उनका दुलार कर रही हैं। इस तरह इस भावना को चित्रित किया गया है। मधु मेवा पकवान मिठाई खारिक दाख खोपरा खीरा, इन पंक्तियों में अनुप्रास अलंकार का उपयोग किया गया है। वहीं दूसरी तरफ दूसरी ओर उठिए शाम कलेहू कीजिए मनमोहन मुख निरखत जीजे, इन पंक्तियों में वात्सल्य रस की अनुभूति हो रही है। प्रत्येक पंक्ति में लय और ताल देखने को मिलती है। क्षेत्रीय भाषा के देशज शब्दों का प्रयोग किया गया है, जैसे कि खई हैं, तो ही, खवावें, तुमको, ख्वाओ इत्यादि। इनसे पदों की सुंदरता और प्रभाव और भी बढ़ जाता है। पसंदीदा पंक्तियों के रूप में उठिए श्याम कलेहू कीजिए मनमोहन मुख निरखत जीजे, ये जो है पंक्तियाँ मुझे बेहद पसंद हैं। ये मेरी पसंदीदा पंक्तियाँ हैं। इन पंक्तियों में जिस तरह से हर माँ अपने बच्चे के लिए बहुत ही निस्वार्थ भाव से अपना प्रेम दिखाती है, वो उसके लिए हित अनहित का ध्यान रखती है, प्रेम करती है। उसी तरह का प्रेम यहाँ पर माँ और बेटे के बीच दिखाया गया है। इन पंक्तियों में एक माँ अपने बालक के प्रति जो अपना प्यार है वह दर्शा रही है, उसे देखने को मिलता है। माँ जो अपने बालक से निस्वार्थ भाव से प्रेम करती है, हर पल उसके हित का ध्यान रखती है, वह अपनी खुशियों का सेक्रीफाइस करती है, अपने प्रॉब्लम्स को छोड़ देती है और सदैव ही वह अपने बालक के हित अनहित उसके ही वेलबींग के लिए चिंता करती है। माता प्रेम, माता के प्रेम व उसकी निस्वार्थ ममत्व का कोई मोल नहीं है, ये हमें समझ लेना चाहिए और यही सत्य है कि माँ की ममता को कोई तोल नहीं सकता। माँ की ममता निस्वार्थ होती है। गिरमिटियों की भावना तथा कवि की संवेदना को समझाते हुए कविता का RasaswadanRasaswadan कीजिए। स्वागत है, स्वागत है ये कविता दानशीर श्याम दानेश्वर द्वारा रचित एक प्रवासी साहित्य है। प्रवासी साहित्य को भी मैं बता चुकी हूँ कि प्रवासी साहित्य क्या होता है। इसे प्रवासी भारतीय हिंदी साहित्य संग्रह से लिया गया है और इसमें कवि प्रवासी भारतीयों को अपना सब कुछ भुलाकर मॉरिशस की धरती पर एकत्रित होने के लिए, गैदर करने होने के लिए कह रहा है। वह मॉरिशस की धरती पे सभी को अपना जो है पास्ट भुलाकर, जो उसकी ओल्ड बैड मेमोरीज हैं, उन सभी चीज़ों को भुलाकर मॉरिशस जो एक भारत से दूर एक लघु भारत है, वहाँ पर एकत्रित होने के लिए, गैदर होने के लिए कह रहा है। यहाँ भारतवासियों की सृजना सृजनशीलता का भी वर्णन किया गया है, उसको बताया गया है। कविता की भूल जाओ वह जहाज़ी कारनामे, जो जान होना था प्रारब्ध में, जो किस्मत में हमारे था, प्रारब्ध में था, यानी जो हमारी किस्मत में था वही तो हुआ हम सब के साथ। अब रोना, रोने से क्या होगा। इन पंक्तियों इन पंक्तियों में करुण रस देखने को मिलता है। पनिया जहाज पर पनिया जहाज पर कौन चढ़ेगा अब भैया, बड़ा डर लग रहा है उससे तो कहीं पुनः दोहरा न दे इतिहास हमारा। ये भयानक रस की अनुभूति है, इससे भयानक रस, डर लगता है। यहाँ पर कोई प्रतीकों का, कई प्रतीकों का बहुत ही सुंदर ढंग से उपयोग किया गया है, जैसे भारतीयों के रूप में जहाजी भाई, मॉरिशस के रूप में लघु भारत के प्रांगण व नैहर, सृजनात्मक सृजनात्मक भारतीयों के रूप में पंकज आदि। राक्षस मारीच का उल्लेख मॉरिशस की ऐतिहासिक, हिस्टोरिकल व पौराणिक पृष्ठभूमि को दर्शाता है। कविता की भूल जाओ व जहाजी कारनामे, जो होना था प्रारब्ध में वही तो हुआ हम सब के साथ, अब रोना रोने से क्या होगा, ये मेरी पसंदीदा पंक्तियाँ हैं। इसमें पुरानी बातों को, दुखों को भूलकर हमें वर्तमान प्रेजेंट में जो है हमें क्या करना है, हमें प्रेजेंट में वर्तमान जीने की प्रेरणा मिलती है। कवि हमें मोटिवेट कर रहा है कि हमें अपनी पुरानी ओल्ड मेमोरीज़ को भुला देना चाहिए, जो बहुत दुख देने योग्य हैं उन सब मेमोरीज़ को भुला देना चाहिए और हमें प्रेजेंट में, हमें वर्तमान में जीना चाहिए। जो बीत गई वो बात गई, इसे ध्यान में रखकर हमें अपने जीवन को सतत आगे बढ़ते रहने के लिए मोटिवेट करना चाहिए। कविता में अंग्रेज़ों के शासनकाल में जिन भारतीयों को मजदूर बनाकर देश विदेश भेजा गया था, उन्हें अपने दुखों को भुलाने की प्रेरणा दी जा रही है। उनके जीवन में जो सकारात्मक बातें हुई हैं उनको उजागर किया गया है। यहाँ पर एकता व प्रेम जैसे मूल्यों को भी प्रस्तुत किया गया है। इसी के साथ हमारे रसास्वाद का जो है वीडियोस पूरी होती है। Thanks for watching. Watch more videos of 11th standard. Thank you very much for watching.